उन्हीं चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। कुछ कुछ चीज़ें बहुत बेसिक सी चीज़ें हैं, ठीक है। सो ट्रांसलेशन बेसिक्स के बारे में जब हम बात करते हैं, मैंने आपको तीन आरएनए बताए थे, messenger RNA, ribosomal RNA and tRNA। इन तीनों का इन्वॉल्वमेंट जो होता है वो होता है, ठीक है। और किसी भी बायोलॉजिकल प्रोसेस में जैसे कि हमने बात किया था, there is three basic common step, initiation, ठीक है, उसके बाद होता है इलोंगेशन एंड उसके बाद हो जाता है that is termination. ये थ्री बेसिक स्टेप्स जो होते हैं वो पाए जाते हैं। नाउ इसके अलावा जो होते हैं कि there is a charging of tRNA, एक जो होता है जिसको हम बोलते हैं कि there is one step in translation जो कि इनिशिएशन से पहले आता है, that amino acetylation of tRNA। ये जो होता है कॉमन होता है कि अमीनो एसिड को जोड़ना बहुत ज़रूरी होता है। लाइक क्या होता है कि there is GTP molecule और एटीपी मॉलिक्यूल जो कि डायरेक्टली एक जीटीपी से जीएमपी में, एटीपी से एएमपी में कन्वर्ट होता है, मतलब दो एएमपी के अप्रॉक्स एनर्जी यूज होती है। कि मान लीजिए ये है अमीनो एसिड, ठीक है, ये अमीनो एसिड टीआरएनए से जुड़ना है, तो टीआरएनए से जोड़ने के लिए हम क्या करेंगे कि इसको एनर्जी प्रोवाइड करेंगे और ये एटीपी डायरेक्ट एएमपी में कन्वर्ट होता है, तो we can say that 2 ATP equivalent energy होती है। सो यहाँ पे जो होता है टीआरएनए जो होता है जिस भी अमीनो एसिड से यहाँ पे लिखा रहता है उससे ये चार्ज हो जाता है। ये जनरली कोड किससे जुड़ना चाहिए ये यहाँ पे लिखा होता है, किससे जुड़ना चाहिए, ये एंटीकोडॉन का पार्ट होता है, इसी से ये चेक करके ये रिस्पेक्टिवली अमीनो एसिड को जोड़ेगा कि हाँ भैया ये अमीनो एसिड जो है वो जुड़ गया। This is amino acetylation जो है आपका इस तरीके से जीटीपी या जो नॉर्मली अगर हम बात करें तो इन्वॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। सो there is cases कि अमीनो एसिटाइलेशन प्रोसेस में जो होते हैं वो आपके इस तरीके से चीज़ें जो होती है वो इन्वॉल्व हो जाती है, ठीक है। चार्जिंग के लिए this is charging of tRNA, क्या बोलेंगे हाँ, चार्जिंग एंड अमीनो ग्रुप का जोड़ रहे हैं amino acetylation of tRNA। ये जो होता है अमीनो ग्रुप को जोड़ेगा। कहाँ पे, टीआरएनए के ऊपर जब मैंने आपसे बात किया था तो टीआरएनए का कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर बताया गया था। There is एक वेरिएबल लूप होता है और इस तरीके से चीज़ें पाई जाती है। This is a variable loop और यहाँ पे सीसीए एंड होता था 3 प्राइम एंड पे। इस पर्टिकुलर ए के पास, इसके पास 2 प्राइम OH भी होता है और इसके पास 3 प्राइम OH भी होता है, ठीक है, ये चीज़ होती है। This is 2 prime OH, 3 prime OH। अब ये किसी भी पर्टिकुलर जगह से इससे भी अमीनो एसिड को जोड़ सकता है और इससे भी जोड़ सकता है। अगर वो 2 प्राइम OH से अमीनो एसिड को जोड़ता है, so this should be the type 1 tRNA।
टाइप 1 tRNA कहलाएगा अगर 2 प्राइम OH से जोड़ता है, और अगर वो 3 प्राइम OH से अमीनो एसिड को जोड़ता है so that will like type 2 tRNA। ये जो हो जाएगा टाइप 2 tRNA हो जाएगा, क्योंकि ये एक राइबोज शुगर है, इसके पास सेकेंड प्राइम और थर्ड प्राइम दोनों के दोनों जो हैं वो प्रेजेंट हो गए। ये RNA है ना कि DNA है, इसकी वजह से ये चीज़ें नहीं पाई जाएंगी, तो इसके पास ये चीज़ें प्रेजेंट होगी। अमीनो एसिटाइलेशन जो प्रोसेस है आप पहला इस तरीके से करते हैं कि अमीनो को चार्ज करेंगे, अमीनो एसिटाइलेशन ऑफ tRNA। आपने अमीनो ग्रुप को जोड़ा tRNA पे, जो बॉन्ड बनेगा एसिटाइल इस तरीके से आपका यहाँ पे जुड़ जाएगा, ठीक है, अटैक करके। So this is the case how you charge के आपने एक पर्टिकुलरली केस पे वो यहाँ से एंटीकोडॉन से अब लिंक करेगा। तो ये जो होते हैं अमीनो एसिड्स, पहले कुछ कुछ amino acids different different anticodon के बेसिस पे चार्ज्ड है, और जैसे ये आपका पड़ेगा कोडॉन को रीड करेगा, वहां पे इस अमीनो एसिड को डिलीवर कर देगा, और डिलीवर करने के अलग अलग प्रोसेस है, initiation, elongation, termination, different different cases. Now ribosome के भी लार्जर और स्मॉलर सब यूनिट्स होते हैं, और हमेशा एक चीज़ ध्यान रखना कि इनिशिएशन अमीनो एसिटाइलेशन में तो ये चीज़ हो रही थी, अगर हम इनिशिएशन के ऊपर बात करें, ठीक है, एक बेसिक फंडामेंटल लाइक इनिशिएशन के ऊपर जब बात किया जाए इस पर्टिकुलर केस में, ठीक है, तो अगर हम देखते हैं इनिशिएशन के केस में तो ध्यान देना स्मॉलर राइबोसोम जो है सबसे पहले बाइंड करता है। कौन करता है? स्मॉलर राइबोसोम जो है, smaller ribosome binds first. Smaller ribosome unit जो होगा that will binds first, वो जो है वो पहले बाइंड्स फर्स्ट, पहले बाइंड करेगा, ठीक है, पहले जो है वो बाइंड करेगा। सो now ध्यान देने की कोशिश करें, स्मॉलर राइबोसोम पहले बाइंड करेगा लार्जर वन से। बहुत बेसिक से फंडा है यहाँ पे, अगर आपको याद रखना हो, this is like इस पर्टिकुलर जो चार स्टेप्स मैंने बताए थे, अमीनो एसिटाइलेशन, इनिशिएशन और elongation and third one and fourth one is termination. तो elongation is like quite easy, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता है, बट इनिशिएशन इलोंगेशन एक तरीके से मर्ज्ड होते हैं, तो उस चीज़ को आप समझ गए तो पूरा का पूरा केस जो है आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है, ध्यान दे दीजिएगा। तो यहाँ पे क्या केस बनता है कि जब भी आप इस तरीके के केस देखते हैं तो राइबोसोम का एक यूनिट पाया जाता है। इसके पास 3 साइट्स होते हैं, एक होता है ए, एक होता है पी और एक होता है ई, ई पी ए, ठीक है। What is this sites? ये साइट क्या है? ई के पास होता है that is exit site, P का मतलब इसके पास पेप्टाइडल ट्रांसफरेज होंगे, पेप्टाइडल ट्रांसफरेज साइट, एंड उसके बाद है ए का मतलब है एक्सेप्टर साइट, ए का मतलब है acceptor site. This is the case जो कि यहाँ पे पाया जा रहा है। EPA exit site, exist नहीं है, एग्जिट साइट है, जहां से एग्जिट पेप्टाइडल ट्रांसफरेज। और ये बहुत सीधा सा पंगा है भाई, यहाँ पे ध्यान रखने की कोशिश करना कोई भी चीज कैसे आएगी, ठीक है, कोई भी चीज कैसे आएगी, that is पहले आना है, आशीर्वाद लेना है, ठीक है। क्या करना है, अगर हम बात करते हैं तो ध्यान देने की कोशिश करिएगा कि बहुत सीधी सी बात है। नॉर्मली पहले है आशीर्वाद, फिर प्रसाद, एंड then exit कर देना है। आशीर्वाद then Prasad then exit. ये समझ लो एक बाबा है, राइबोसोम बाबा, इसके साथ आशीर्वाद लेना चाहिए, फिर प्रसाद लेना चाहिए और एग्जिट कर देना चाहिए, ठीक है। तो पहले ए साइट आना चाहिए, फिर पी साइट आना चाहिए और उसके बाद ई साइट से निकल जाना चाहिए। आशीर्वाद प्रशीर्वाद और उसके बाद तो जो है बाहर निकल गए, एग्जिट कर गए। लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है कि ये तो होता है फॉर ऑल, फॉर लाइक अगर हम बात करें तो this is for all amino acid, for all except first, for all except first tRNA, जो फर्स्ट tRNA आता है उसको छोड़ के ये चीज आती है। अब ध्यान देना कि फर्स्ट tRNA का क्या पंगा है। फर्स्ट tRNA जो होता है ये समझ लो कि बहुत चालाक बालक बन रहा था। फर्स्ट tRNA मैंने बोला कि राइबोसोम बाबा से आशीर्वाद लेना, फिर प्रसाद देना, फिर एग्जिट पढ़ना है। फर्स्ट tRNA अपने आप को क्लेवर बनता है और ये एनकाउंटर्स या एनकाउंटर करता है कहां पे, ये आशीर्वाद नहीं लेता, पहले प्रसाद के चक्कर में encounters at P site first. First tRNA जो होता है, जो मेथियोनिन को लेके आ रहा होता है, ये पी साइट पे एनकाउंटर करता है, प्रसाद का चक्कर फंस जाता है बाबू भैया, ठीक है। ये कहेगा कि नहीं मैं पहले प्रसाद ले लूंगा कि खत्म ना हो जाए, तो इस चक्कर में जो होता है गड़बड़ हो जाती है और ये प्रसाद के चक्कर में रुक जाता है। तब तक दूसरा वाला, पहला वाला यहाँ पे आएगा, इसके बाद सेकंड यहाँ से, और इसी पे थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, ये चीज चलती रहेगी। अब पहले वाले के भाई साहब के आने के बाद, क्योंकि ये आशीर्वाद ले नहीं पाए होते, तो प्रसाद लेके बार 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 लाइन में जुड़ते रहेंगे, बार बार लाइन में जुड़ेंगे, तो ये केस जो है ये चलता रहेगा। कैसे, अभी हम थोड़ा समझाने की कोशिश करते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, पहले के लिए ये सबसे पहले पी साइट पे आता है, फिर उसके बाद जो होता है दूसरे अमीनो एसिड से वो ए साइड पे चलने की कोशिश करता है। अभी मैं कोई फैक्टर वगैरह नहीं बता रहा हूं, पहले प्रोसेस समझ जाओ, फिर फैक्टर का अपना रोल अपने आप समझ में आ जाएगा, ठीक है, कि what is like initiation के केस में क्या हो रहा है। Let's try to understand here, ठीक है। इनिशिएशन अगर समझ में आ जाएगा तो इलोंगेशन कोई रोक ही नहीं सकता आपको समझने से। इनिशिएशन, ठीक है, That's like कि यहाँ पे बहुत सीधा सा पंगा है कि आपके पास क्या हो जाएगा कि एक राइबोसोम है, मतलब इसमें कुछ यूनिट्स पाए जा रहे होंगे। मान लीजिए ये है, ये P है और ये है। इसके पास एक आ गया tRNA, ठीक है, this is like tRNA, इसको मैं इस तरीके से लिख दे रहा हूं, tRNA है। इस tRNA के पास एक अमीनो एसिड होगा पहला, ठीक है, ये है हमारा पहला जो कि चालाक बन रहा था। पहला tRNA आके जुड़ा और कहा कि ये पहला अमीनो एसिड है। That is generally जो अमीनो एसिड फर्स्ट होगा वो मेथियोनिन होगा, बट हम अभी सिर्फ एक नॉर्मल बेसिक नॉलेज समझ रहे हैं कि पहला आके जुड़ गया। अब जुड़ने के बाद this is like ये जुड़ा एंड सेकेंड वन क्या आएगा, सेकेंड वन जो है यहाँ पे जुड़ने की कोशिश करेगा। कहाँ पे, this one. जो सेकेंड वन के केस की बात करते हैं तो राइबोसोम या tRNA लेके आएगा और अमीनो एसिड को 2 करेगा। अब 2 करने के बाद this like की केसेस, अब कुछ कुछ केसेस यहाँ पे होंगे। अब वो एक इलोंगेशन का पार्ट होता है, हम अभी उसी को लिंक भी करेंगे, ठीक है। तो ध्यान देना कि सबसे पहला जो है कहाँ पे जुड़ेगा, सबसे पहला अगर इस चीज में ध्यान दे तो फर्स्ट वाला EP side पे होता है। और इस चीज पे ध्यान देना कि स्मॉलर सब यूनिट पहले आएगा, ठीक है, स्मॉलर सब यूनिट पहले आएगा और पहले वाले को, ठीक है, बहुत सीधी सी बात है, ध्यान देना कि अगर पहले वाले को P site पे बाइंड करना है, अगर फर्स्ट वाले को P site पे बाइंड करना है तो A site को ऑक्यूपाई करेगा। Some factor occupy is this, some factor जो है इसको ऑक्यूपाई करेंगे तभी इस पे साइड रह ही नहीं जाएगा, कुछ फैक्टर आके यहाँ पे बाइंड कर लेंगे और जिसकी वजह से अल्टीमेटली इसको यहाँ पे बाइंड करना पड़ेगा, ठीक है। So there is some factor, different different factors, prokaryote में इनिशिएशन फैक्टर 1 2 3, तो कुछ जो है राइबोसोम के 30 सब यूनिट को पहले लेके आएंगे, कुछ 30 सब यूनिट को पहले लेके आएंगे, कुछ जो है tRNA को चार्ज करेंगे, tRNA को चार्ज कर देंगे और कुछ जो है ए साइट को ब्लॉक करेंगे, ए साइट को ब्लॉक करेंगे और फर्स्ट जो होगा वो जो है वो किस पे आ जाएगा, फर्स्ट एट पी साइट। इतना इनिशिएशन का पंगा है, हमें 30 को पहले लेके आना है, tRNA को चार्ज करना है यहां से जो आएगा पहला वाला, और उसके बाद ये अमीनो एसिड ए साइट को ब्लॉक करना है सो that कि यहां पे पहले ना आए, ठीक है। और फर्स्ट वाला एट पी साइट। कुछ फैक्टर्स इन्वॉल्व होंगे, उन चीजों पे हम डिस्कस करेंगे, लेकिन ये जो है हमारा इनिशिएशन का पार्ट है। यहां पे मैं बात कर रहा हूं एलोंगेशन, not initiation, ठीक है। इलोंगेशन समझिएगा, अब इलोंगेशन समझेंगे तो आपका पूरा का पूरा पंगा जो है क्लियर हो जाएगा। What is elongation, ध्यान दीजिएगा। अगर हम इलोंगेशन के ऊपर बात करते हैं तो देखिए पहला वाला जो है यहां पे आ चुका था, अब दूसरा वाला जो है यहां पे आएगा। अब ऑब्वियस सी बात है, ट्राई टू अंडरस्टैंड here कि मैं यहां पे लाने के लिए there is like कि ये जो है यहां पे कहीं पे प्रेजेंट होगा। अब इस चीज पे अमीनो एसिड फैक्टर सेकंड जो है यहां पे लाने के लिए there is some factor, elongation factor required होगा जो कि इसको यहां पे लेके आएगा। So this would be very simple कि ये क्या करेगा, this process is known as decoding.
यहाँ पे क्या है, ये है डिकोड कर रहा है। डिकोड करने के बाद there is a case जहां पे कि वो बाइंड करेगा तो ट्रांसपेप्टिडाइजेशन का प्रोसेस होगा। देखिएगा EPA, यहाँ पे क्या है कि ये है आपका tRNA और इससे है अमीनो एसिड 1, ये है आपका this is second one. मैं कलर चेंज कर देना हूं so that you can get amino acid 2, because ये जो P और A, P जो इसीलिए इसको पेप्टाइडल ट्रांसफरेज, A का मतलब होता है एक्सेप्टर, P का मतलब पेप्टाइडल ट्रांसफरेज, मैं बता चुका हूं। तो यहां पे पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एक्टिविटी होगी, यहां पे पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एक्टिविटी होगी। एक्चुअली में पहला अमीनो एसिड कुछ इस तरीके से होता है, NH2 COOH and this one, this is the amino acid 1, and दूसरा होता है NH2 C COO minus HR, ठीक है। ये जो है आपका सेकेंड अमीनो एसिड है, अमीनो एसिड 2। अब ऑब्वियस सी बात है पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन में you know that कि इसका जो होता है OH और इसका H ये निकलेगा, इसका OH और ये निकलेगा तो H2O निकलेगा, और यहाँ पे ये पूरा का पूरा पेप्टाइड बॉन्ड अमीनो एसिड 1 और ये अमीनो एसिड 2 जुड़ जाएंगे, पेप्टाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। ये कौन कैरी आउट करेगा? ये 23S for ribosome मतलब prokaryote and 28S for the eukaryote. ये पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एक्टिविटी यहाँ पे परफॉर्म होगी, ठीक है। यहाँ पे जो होगी पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एक्टिविटी होगी। This process is known as transpeptidation. क्या होगा? ट्रांसपेप्टिडेशन। ट्रांसपेप्टिडेशन मतलब हम पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन करा रहे हैं। कौन कर रहा है? 23S ribosomal RNA in prokaryote, prokaryote में वो है, जबकि 28S ribosomal RNA जो है, now okay, so 28S ribosomal RNA जो होगा वो इन्वॉल्व हो जाएगा आपके यूकैरियोट में, ठीक है। नाउ ये चीज यहां पे चल रही थी। इसके बाद सवाल उठता है कि देखो पेप्टाइड बॉन्ड जब बन रहा है तो ये उठ के इधर चला गया, ये जो है उठ के इधर चला गया और ये एन टर्मिनल फ्री रहेगा। अगर आप इस तरीके से इस चीज को देख पा रहे हो, let me draw it again, ठीक है। सो ट्रांसपेप्टिडेशन के बाद, ठीक है, ये जो हो जाएगा यहां पे ये चीज हो रही थी। आपके पास क्या बना था, ये देखिएगा कि यह पी साइट है, ये ए साइट है और यह है ई साइट। यहां पे इन this case ये tRNA अभी भी ऐसा है और यहां पे जो है ये जो है इस तरीके से केस बना था, इस पे अमीनो एसिड 2 था और इससे लिंक हो गया था अमीनो एसिड 1।
अमीनो एसिड 1, इसका एन टर्मिनल फ्री था, ये है। अब क्या होगा कि ध्यान देने की कोशिश करो कि there is like case की because नया वाला यहाँ पे ये जो केस हो चुका था ट्रांसपेप्टिडेशन के बाद इस this process में नया वाला कोई ना कोई tRNA amino acid 3 को लेके आना चाहेगा, क्योंकि जो राइबोसोमल आरएनए है ये बेसिकली कोडॉन्स के तरीके से मैसेंजर आरएनए ऐसे ऐसे मूव कर रहा होगा, टीआरएनए उसको स्कैन कर रहा होगा, तो वो एक स्टेप मूव करेगा, राइबोसोम एक स्टेप इधर मूव करेगा एमआरएनए से कोडॉन के स्कैन करने के लिए। तो इस पर्टिकुलर केस में इसको थोड़ा सा स्लाइड घसकना पड़ेगा और क्या होगा कि राइबोसोम अपने आप को शिफ्ट करेगा। क्या करेगा? शिफ्ट करेगा, क्योंकि ए साइट को उसको फिर से एम्प्टी करना है। राइबोसोम अपने आप को शिफ्ट करेगा कि उसको ए साइट को एम्प्टी करना है। तो जब एम्प्टी करना होगा तो there is a process which is known as translocation. क्या हो जाएगा? ट्रांसलोकेशन। तो ट्रांसलोकेशन में यही राइबोसोम एक्चुअली में जो पहले था इस कोडॉन के पास था मान लो, वो अब शिफ्ट करेगा और अपने आप को देखेगा कि ये राइबोसोम इधर अपने आप को शिफ्ट किया, क्या होगा? राइबोसोम शिफ्ट करेगा। जब राइबोसोम शिफ्ट करेगा सो ये जो यहां पे केस था जैसे पी साइट, ए साइट और एग्जिट साइट, जैसे शिफ्ट किया ये वाला टीआरएनए जो फ्री फॉर्म में था ये कहां पे आ जाएगा? ऐसे ई साइट पे, और यहां से ये वाला फ्री एग्जिट हो जाएगा नए के लिए। ये जो टीआरएनए है ये एग्जिट हो जाएगा फ्री वाला। इसके बाद अगर हम बात करते हैं पी के केस में, तो ये जो ए साइड पे था ये क्योंकि इधर की तरफ शिफ्ट हुआ है तो ऊपर वाला इधर शिफ्ट होके ये वाला इधर आ जाएगा, और यहाँ पे अमीनो एसिड 2, फिर इसके ऊपर अमीनो एसिड 1, और ये चीज जुड़ी रहेगी। ठीक है, ये क्या है? Because एक नॉर्मल जैसे तरीके से अगर आप इस तरीके से शिफ्ट करेंगे तो राइबोसोम इधर शिफ्ट हुआ तो ऊपर वाला स्लाइडिंग प्रिंसिपल के तरीके से काम कर रहा है, तो स्लाइड की वजह से वो इधर शिफ्ट हुआ। अगर राइबोसोम इधर होगा तो ये वाला इधर होगा, ये इधर होगा और ये इधर होगा, ट्रांसलोकेशन हो गया। यहाँ पे ट्रांसलोकेशन फैक्टर भी इन्वॉल्व होंगे और ये साइट अब फ्री हो गया, अगेन फ्री हो गया, तो इसके लिए फिर से नया जो है डिकोडिंग का प्रोसेस शुरू होगा। So this will be the case here. फिर से आपका ये प्रोसेस रिपीट होने लगेगा इलोंगेशन में। तो इलोंगेशन में पहला प्रोसेस है डिकोड करना, decoding first. Second one is transpeptidation, second one is transpeptidation and third one is like translocation. ठीक है, ये जो चीज है आपका हो गया, ये पूरा का पूरा डिकोडिंग, ट्रांसपेप्टिडेशन एंड ट्रांसलोकेशन जो है ये केस इन्वॉल्व हो गया। ठीक है, so these are the cases जो है ये सारा का सारा आपको दिखाएगा कि कैसे इनिशिएशन हो रहा था। पी साइड पे आया, ए साइड खाली था, ए साइड को खाली रखा क्योंकि सेकंड वन वाला यहाँ पे आएगा। ठीक है, और इसके बाद फिर इस तरीके से सेकंड, ये पहला था, ये सेकंड आया, इसके लिए कुछ फैक्टर चाहिए आपके, जैसे कि डिकोडिंग फैक्टर्स होते हैं। ठीक है, अलग अलग फैक्टर्स होते हैं, ये इन्वॉल्व हो जाते हैं। इसके बाद there is case जो कि नॉर्मली फिर Here is the transpeptidation process होगा, ट्रांसपेप्टिडेशन प्रोसेस में उसके बाद there is a case, transpeptidation के बाद फिर डिकोडिंग ट्रांसलोकेशन होगा और इस तरीके से इलोंगेशन हो जाएगा। This is the case. ऐसे ग्रोइंग चेन जो है वो चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी। सिंथेसिस कैसे हो रहा है, अगर आप इस चीज को देख पा रहे हो तो एन टर्मिनल फर्स्ट हो रहा है, एन टर्मिनल फर्स्ट हो रहा है और सी टर्मिनल लास्ट होगा। N to C terminal, peptide की सिंथेसिस का डायरेक्शन क्या है, N to C terminal. अगर हम बात करें what is the direction of peptide synthesis, तो पेप्टाइड सिंथेसिस जो है वो एन टर्मिनल से सी टर्मिनल की तरफ चल रहा है, ठीक है। नाउ इसके बाद जो है कि there is cases जो कि टर्मिनेशन का बात आता है। Let's talk about termination one, ध्यान देने की कोशिश करिएगा। सो जब हम बात करते हैं टर्मिनेशन के लिए तो बहुत सिंपल सा फंगा है। देखिएगा कि आपके पास सेम वही चीज़ जो आपने ध्यान रखा था कि इस तरीके से राइबोसोम चल रहा था, यहाँ पे क्या है कि आपके साथ पेप्टाइडल चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। ये है आपका एग्जिट साइट, एग्जिट से निकल गया, ये है पेप्टाइडल साइट, इस पे अमीनो एसिड जो होगा एन चल रहा होगा, फिर उसके ऊपर अमीनो एसिड लाइक n-1, मैं 3 इस तरीके से डैश डैश कर देता हूँ, अमीनो एसिड 2, अमीनो एसिड 1, ये इस तरीके से कई सारे अमीनो एसिड आपस में पेप्टाइड के फॉर्म में जुड़ते चले जा रहे होंगे। ऊपर एन टर्मिनल फ्री होगा पी साइट पे, ये ए साइट खाली था, ठीक है, ए साइट। अब जैसे ही देखिएगा कि यहाँ पे UGA जो mRNA चल रहा था, मान लो कि कोई एक स्टॉप कोडॉन UGA encounter किया, जैसे UGA encounter किया, there is a binding of release factor here, ठीक है। क्या करेगा यहाँ पे अगर आप देखेंगे, सो डिफरेंट डिफरेंट केसेस होते हैं। एक्चुअल में ये लार्जर सब यूनिट स्मॉलर सब यूनिट, कई बार आप लोगों को ये कंफ्यूज हो रहा होगा, एक्चुअली मैं बड़ा बना रहा हूँ तो इसमें एक ऐसा सब यूनिट होगा, एक ऐसा सब यूनिट होगा, तो इस केसेस में चीज चल रही होगी, ठीक है। सो this was, मैं उसी को एक में ही कर दे रहा हूँ कि ऊपर की तरफ लार्जर है, नीचे की तरफ स्मॉलर है, तो ये कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। सो this was like, कई लोग कहेंगे कि अरे ऐसे कैसे हो गया, ठीक है। सो <clears throat> ऐसा कुछ नहीं है, मान लो अभी के लिए, ठीक है, ऐसे मान लो, ठीक है। तो बेटा जिंदगी की कठिनाइयाँ ऐसे चलती रहती हैं, वही चीज़ है, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो कोई बात नहीं। तो यहाँ पे mRNA चल रहा था, वही एनकाउंटर किया, ठीक है। अगर आपको इसमें भी तकलीफ हो रही है तो let me like erase this one, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि एक स्मॉलर सब यूनिट होगा और एक लार्जर सब यूनिट का पार्ट रोल प्ले कर रहे होंगे, ठीक है, this one. अब क्या होता है कि जैसे एनकाउंटर किया ये यूजीए, जैसे एनकाउंटर करेगा यूजीए, यहां पे आके बाइंड करेंगे रिलीज फैक्टर, रिलीज फैक्टर जो कि अलग अलग, इसको क्या बोलते हैं, आरएफ को रिलीज फैक्टर, कई अलग अलग टाइप्स होते हैं। रिलीज फैक्टर आके बाइंड करेंगे और रिलीज फैक्टर बाइंड करके यहाँ पे क्या करेंगे कि स्मॉलर सब यूनिट को अलग, स्मॉलर को अलग, लार्जर को अलग, ठीक है, लार्जर अलग, टीआरएनए अलग, इसके साथ साथ प्रोटीन जो है वो अलग, सब कुछ डिसेंबल कर देंगे। इस तरीके से रिलीज फैक्टर का काम होता है, ठीक है। So there is binding of release factor and this release का नाम ही है, ये क्या करेगा, रिलीज ऑफ कंपोनेंट्स, ठीक है। So this is the case कि ये जो है आपको ध्यान रखना है। पहले टीआरएनए को आप अमीनो एसिटाइलेट करेंगे, चार्ज करेंगे उसको, वहां पे फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं चार्जिंग के लिए। इसके बाद फिर इनिशिएट कराएंगे, पहला अमीनो एसिड या पहला टीआरएनए आपके पी साइड पे आएगा, उसके बाद दूसरा ए साइड पे आएगा, फिर उसमें डिकोडिंग ट्रांसपेप्टिडेशन होंगे, ट्रांसलोकेशन होगा। बार बार ये साइकिल चलती रहेगी और बार बार इस साइकिल को देखेंगे तो क्या है, पहले आशीर्वाद, फिर प्रसाद एंड फिर आपके एग्जिट। टीआरएनए कैसा आ रहा है, पहले को छोड़ दिया जाए तो पहले आशीर्वाद, फिर प्रसाद, फिर एग्जिट, यही तो हो रहा है that APE, आशीर्वाद, प्रसाद एंड एग्जिट, यही जो है पंगा आपका ध्यान रखना है, APE। तो A site, P site, E site, पहले को छोड़ के पहला वाला जो होता है वो किस पे आता है, वो आता है आपके पी साइड पे, ठीक है। So this is the case for like along, ये जो है आपके पूरा का पूरा एक बेसिक मैंने बता दिया है जिससे कि आप समझ सकते हैं, ठीक है। प्रोकैरियोट में अगर समझेंगे फैक्टर्स के साथ तो यही चीजें समझने की कोशिश करिएगा। This is like कि यहाँ पे कई अलग अलग केस है, let me zoom it if you really देखिएगा, ठीक है। सो now अगर हम बात कर रहे होते तो देखिएगा कि यहाँ पे क्या आ रहा है कि 30 सब यूनिट है, this is 30 sub unit. ये देखिए initiation factor, like initiation factor and GTP bind to the 30S ribosomal unit. यहाँ पे जो है कि इनिशिएशन फैक्टर 1 है, इनिशिएशन फैक्टर 2 है, इनिशिएशन फैक्टर 3 है, तीन अलग अलग फैक्टर्स होते हैं 1 2 3। ध्यान देना कि 3 का काम होता है 30S सब यूनिट को लेके आना, इसका काम क्या होता है 30S सब यूनिट को लेके आना। 2 का काम होता है ये अमीनो एसिटाइलेशन, इस भाई साहब का काम होता है अमीनो एसिटाइलेशन, एंड 1 का काम होता है that first को पी साइड पे बनाना, फर्स्ट टीआरएनए को एट पी साइट। कैसे कैसे करेंगे ये काम भाई साहब, block the A site, block the A site, A site पे बाइंड करके ब्लॉक कर देंगे।
ठीक है। सो ध्यान दीजिएगा कि ये जो है बेसिक मैकेनिज्म्स है, कौन कौन क्या कर रहा है। So when you see that, देखिएगा कि यहाँ पे क्या है, that initiator tRNA, initiator tRNA जो है ये आपके नॉर्मली देखिए जीटीपी बाइंड किया था, एनर्जी की जरूरत पड़ेगी एसिटाइलेशन के लिए। Initiator tRNA and mRNA bind to the 30S, देखिए ये 2 वाला लेके आया और इस पे 1 जो है आपके 3 जो साइट्स पाए जाते हैं उनमें से 1 ए साइड पे बाइंड कर रखा है, ठीक है। मान लो जस्ट फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, ये क्या है, this is like exit site है, ये है आपका P और ये है A site, ठीक है। 30S सब यूनिट में 3 वाला देख सकते हैं कि ये क्या करे, 30S सब यूनिट को लेके आ रहा है, स्मॉलर सब यूनिट फर्स्ट, ठीक है, स्मॉलर 30S सब यूनिट मतलब स्मॉलर को पहले लेके आ रहा है। This is the case जो कि चल रहा था। देखिए कि EPA पे A पे ब्लॉक किया, 2 वाला अमीनो एसिटाइलेशन कर रहा था, तो अब ये जो कि A block कर चुका है A site को, देखिए फर्स्ट 1 जो है ब्लॉक कर चुका है, इसीलिए tRNA किस साइड पे बाइंड किया, P site पे, और एग्जिट साइट जो है इस तरीके से चीजें चल रही है। तो P site पे जो है पहला वाला आपका बाइंड किया है, ठीक है, पहला वाला जो है बाइंड किया है, and this is the start codon. यहाँ पे देखिए mRNA में यही जो है स्टार्ट कोडॉन है, P site पे आएगा, this is the start codon, ठीक है। और ribosome binding site sine Dalgarno sequence जो है उसके जस्ट पहले पे आ जा रहा है, this is the sine Dalgarno sequence. ये क्या है, ये है आपका साइन डलगर्नो सीक्वेंस, ठीक है। चलो, सो यहाँ पे बेसिक सा फंडा वही है जो मैंने आपको बताया था। पहले एक फैक्टर आया, ए साइड को ब्लॉक किया, एक स्मॉलर सब यूनिट को लेके आया और 2 वाला जो है ये काम कर दिया। तो मैंने आपको बता रखा हूं कि 2 से अमीनो एसिटाइलेशन जीटीपी इन्वॉल्व होगा, एनर्जी यूज करेगा, ठीक है। 2 2 TT rule लगेगा, 2 से टी से 2, टी से tRNA, 1 1 से ए, पहला वर्ड ए, पहला जो है ए को रोकेगा, 3 से 3, यहाँ पे सीधा सीधा पंगा है, ध्यान रखना। 1 पहला अल्फाबेट 1 होता है, 3 से 30, 3 रूल लगेगा, 3 से 30 और 2 टी इसको बोलते हैं 2, 2 से tRNA। ये चीज ध्यान रखना, कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा, ये एक हैक है याद रखने के लिए, ठीक है। नाउ आया, ठीक है। अब आने के बाद ध्यान देने की कोशिश करिएगा कि यहाँ पे अब ये है 50 सब यूनिट चाहिए, अगर स्टार्ट करना है तो this 50 sub unit sub becomes and bound, 50 sub unit आएगा, there is a GTP hydrolysis, देखिए जीटीपी से जीडीपी में गया, 1 2 रिलीज हो गए, ठीक है, 1 2 का काम इनिशिएशन का खत्म, अब इलोंगेशन फैक्टर्स वगैरह आएंगे, तो this is like case. यहाँ पर 50 सब यूनिट हुआ, पहला देखिए पी साइड पे बाइंडेड है, ये है ए साइड भाई साहब और ये है ई साइड, पहला पी साइड है, ये 50 सब यूनिट आ गया, पूरा का पूरा हमारा कंप्लीट। ये क्या हो गया, ये कंप्लीट हो गया। तो जो वही चीज बताया जा रहा था नीचे, यहाँ पे ए, यहाँ पे पी और यहाँ पे ई, सो एग्जैक्टली वही है, A site, P site and exit site. P site पे कौन है हमारा, पहला वाला फर्स्ट लाइक मेथियोनिन, ठीक है, फर्स्ट।
फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन जो प्रोकैरियोट होता है इसमें फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन आ जाता है, क्योंकि इनिशिएशन के लिए फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन जरूरी होता है प्रोकैरियोट में। ध्यान देना, in the case of prokaryote formylated methionine, formylase group जो होता है इसको मेथियोनिन को फॉर्मुलेट किया जाता है, उसकी वजह से ये काम हो रहा होता है, formylated methionine, so that accommodate कर दे साइट को। ठीक है, चलो समझ में आया यहां तक, तो आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। अब देखिएगा कि ये इलोंगेशन कैसे हो रहा है। So in this case when you look at, देखिएगा कि पहला वाला जो केस था this is like empty E site था, एम्प्टी, ये मैं अभी वहां पे इनिशिएशन के बाद ये चीज बनी थी आपके पास, ए अमीनो एसिड 1 जो है आया हुआ था। ठीक है, फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन और पेप्टाइड कुछ भी हो सकता है, जो भी आप फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन वो जो अगर हम लेके चल रहे थे। इसके बाद E site is empty, A site is empty here. अब इसको यहाँ पे क्या आएगा कि there is a case जो कि आप देखेंगे तो समझेंगे। नाउ ध्यान दीजिएगा कि there is like different different cases पाए जाते हैं। केसेस का मतलब कुछ फैक्टर्स होंगे। सबसे पहला कि यहाँ पे अमीनो एसाइल tRNA जो होता है, ये tRNA देखिए, ये इसी तरीके से ये 2 जो हमने 2 बात किया था, देखो 2 या 2 ये बोलो या ये बोलो, इनिशिएशन में ये था, इनिशिएशन फैक्टर में ये था, इलोंगेशन फैक्टर में ये 2 कर लो। इलोंगेशन फैक्टर 2 या TU जो बोलते हैं, this is like ये GTP से बाइंड करेगा। देखिए tRNA को लेके आ रहा है, यहाँ पे tRNA को चार्ज करना किसका काम है, 2 का, लेके आएगा। Binding of the aminoacyl tRNA, सबसे पहला binding of the aminoacyl tRNA, and aminoacyl tRNA bind to the A site escorted by EFTU bound to the GTP। EFTU से एस्कॉर्ट किया जाता है, ले आया जाता है पहला, जिसको हम बोलते थे डिकोडिंग। ठीक है, डिकोड करेगा कौन, EFTU। EFTU is decoding, decoding की तरह काम करता है। And during this tRNA binding the GTP is hydrolyzed, GTP hydrolyzed होगा and this TU is reversed by the TS। ये देखिएगा कि जैसे आया ए साइड पे बाइंड हुआ, GTP की हाइड्रोलिसिस होगी, GTP hydrolysis होगी तो फॉस्फेट अलग हो जाएगा, ये TU जो है GDP के साथ बाहर निकल गया। अब TU जो है जब तक GTP से बाइंडेड नहीं रहेगा ना, ये अमीनो एसिड को लेके या tRNA amino acid को लेके नहीं आ सकता, तो ये TU जो है यहाँ पे ऊपर जा रहा है। Recycling of TU helps the like, ये करेगा TS। TS क्या करेगा, एक एक्सचेंज फैक्टर की तरह काम करता है। अगर आप TS की बात करें तो कैसा काम कर रहा है, एक्सचेंज फैक्टर की तरह। एक्सचेंज फैक्टर का मतलब जीडीपी को GTP से रिप्लेस करेगा। जैसे GTP से रिप्लेस करेगा, EFTU is active now and this will go for tRNA amino acid bind करेगा, फिर ये साइकिल ये चलता रहेगा। इसका काम क्या है, this process is known as decoding. A site पे डिकोड करने का कौन, TU और TS। TS regenerate कर रहा है, TU जो है लेके आ रहा है। ये प्रोसेस जो है डिकोडिंग का चल रहा है, ठीक है, GTP hydrolysis के साथ साथ।
नाउ इसके बाद आप नीचे चलेंगे तो ध्यान दीजिएगा कि here second is peptide bond formation, that is second step is known as transpeptidation। बताया गया था ट्रांसपेप्टिडेशन, पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन, ये भी आपको ध्यान होना चाहिए ट्रांसपेप्टिडेशन। सो देखिएगा जब ये पेप्टाइडल ट्रांसफरेज सेंटर पे है, साइट अगर आप देख पा रहे हो तो that exactly this is the E site, P site, A site. यहाँ पे पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, carboxyl group of formylated methionine, पहले का कार्बोक्सिल ग्रुप होगा, इसका कार्बोक्सिल ग्रुप, इसका अमीनो ग्रुप लेके पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। फॉर्मेशन बनेगा तो देखिए इस तरीके से ये चीज आ जाएगी। This is like peptide bond formation हुआ, दो पी साइड पे सिर्फ टीआरएनए बचा, ए साइड पे ये पूरा चेन आ गया, ऊपर जो है एन टर्मिनल हो गया और ये है ई साइट। Now जब इस तरीके से चीजें हुई तो अब हमें ए साइड को खाली करना है, बिना खाली किए कैसे होगा, तो इसको खींचने के लिए राइबोसोम को इधर खींचने के लिए, राइबोसोम को इधर खींचने के लिए एक इलोंग ट्रांसलोकेशन फैक्टर चाहिए। This process is known as translocation. यहाँ पे जो है ये अब ट्रांसलोकेशन चाहिए। ट्रांसलोकेशन करने के लिए एक फैक्टर आता है EFG। जी कहेगा कि मैं इधर जान लगा के खींचूंगा, तो जान लगा के खींच रहा है, तो देखने की कोशिश करिएगा कि ये जान लगा के खींचेगा तो ये वाला टीआरएनए इधर जाएगा ई पे और ये वाला जो है इधर आएगा ए पे, ए से आ जाएगा पी पे, पी से आ जाएगा ई पे। So this should be like, अगर हम इसको देखें तो देखिए ये जो है शिफ्ट होके यहाँ पे आ गया, ठीक है, ये जो है शिफ्ट हो गया, ये कोडॉन जो है पूरा का पूरा शिफ्ट किया इसने और इधर की तरफ लेके आ गया। तो now this is like E site पे टीआरएनए यहाँ से एग्जिट कर गया एग्जिट साइड से, और ये पी साइड पे पड़ा हुआ है। ये है अब EFG GDP वाला। अब इसको रिलीज हो जाएगा, ये रिलीज होगा और रिलीज होने के बाद ये साइट खाली हो गया ए साइट, और ए साइट खाली होते ही फिर से नया आएगा, फिर से TUT, इस तरीके से पूरा का पूरा केस जो है वो चलता रहेगा। So this is the case जो कि आपके नॉर्मली इन्वॉल्व हो जाते हैं ट्रांसलेशन के केसेस पे, ठीक है। So the whole process is like that कि इनिशिएशन में आपके कुछ फैक्टर्स पाए जा रहे थे 1 2, देख उसका मैंने आपको कोड बताया था बहुत तरीके से याद रखने का, इसमें भी कुछ नहीं है, 2 2 पूरा का पूरा वही था, TS regenerate कर रहा था, जी से जान लगा के खींचेगा, ट्रांसलोकेट करेगा, ठीक है, पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एक्टिविटी 23S RNA। तो these are like different different cases जो कि यहाँ पे पाए जा रहे थे। इसके बाद अगर हम टर्मिनेशन की बात करें तो this like termination में ध्यान देने की कोशिश करिएगा कि there is UAA को बोलते हैं ochre, UAG is umber and UGA is opal. यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही ये particular release factor should be there, stop codon encounter हुआ, ribosome reaches to the stop codon mRNA, जैसे रीच किया यहाँ पे release factor will bind here, release factor bind करेगा, ये अलग कर देगा आपके मशीनरीज को, release factor promote the hydrolysis, free polypeptide अलग, tRNA अलग, सब कुछ हो जाएगा। और ड्यूरिंग the GTP जो है 2 GTP use किए जाते हैं and this is like ribosome unit separate हो जाएगा and this is the very basic. And in bacteria most often relative frequency सबसे ज़्यादा जो होता है UAA पाया जाता है, UGA और UAG से ज़्यादा। सबसे ज़्यादा जो स्टॉप कोडॉन होता है बैक्टीरिया के केस में वो ये होता है, मैक्सिमम नंबर UAA का होता है। So this is the case. यहाँ पे आते हैं, ध्यान देने की कोशिश करिएगा, जो रिलीज फैक्टर बाउंड करेगा, रिलीज फैक्टर 1 बाउंड करेगा एंड रिलीज फैक्टर जो बाउंड करेगा वो 2 बाउंड करेगा। आफ्टर that यहाँ पे रिलीज फैक्टर ये बाउंड करके रिलीज हो जाएंगे, इस तरीके से हटा देंगे। और इनको रिसाइकिल करने के लिए, रिसाइकलिंग के लिए चाहिए होता है रिसाइकलिंग या रीजनरेट। जैसे हमने TS के बारे में देखा था जो कि TU को रीजनरेट कर रहा था, वैसे ही regeneration of release factor 1 and 2, regeneration of release factor 1 and 2 के लिए चाहिए release factor third, release factor third जो है वो चाहिए होता है। So this is the case for here. Hope कि आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा, ठीक है। So after that there is a case of formyl methionine removal. तो उसके ऊपर चलने से पहले like let me tell you a very basic thing जो कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। कुछ कुछ फैक्टर्स आप लोग ध्यान रखे रहेंगे, खासकर प्रोकैरियोटिक ट्रांसलेशंस के ऊपर मैं ऑलरेडी टेबल के ऊपर बात करूंगा। तो प्रोकैरियोटिक ट्रांसलेशन जो है कुछ इस तरीके से आपका इन्वॉल्व हो जाएगा कि इनिशिएशन के केस में, ठीक है, इनिशिएशन के केस में जो था वो आपका था 1 2 3 1 2 3 1 से ए साइड 2 से, ठीक है, 2 का मतलब टी से 2, टी से tRNA, ये है 2 tRNA को लेके आएगा अमीनो एसिड के साथ साथ 3 3 से 30, यहाँ पे 3 और 3 रूल लगेगा, ये चीज़ आपका ध्यान रखना था। इसके साथ इलोंगेशन में जो था बहुत ही बेसिक था, देखो इलोंगेशन में था 2 tRNA को लेके आने वाला था, यहाँ पे इलोंगेशन फैक्टर TU जो लेके आ रहा था इसको रीजनरेट करने वाला था इलोंगेशन फैक्टर TS, ठीक है, ये जो था एस्कॉर्ट करने वाला था, एट एस्कॉर्ट करेगा एट ए साइट पे, और ये जो है ये 2 वाला एस्कॉर्ट करता है पी साइट पे, ठीक है, क्योंकि ए साइट पे तो ब्लॉक कर देता है 1 वाला। यहाँ पे फिर ये काम होता है EF, ये TS जो है रीजनरेशन के लिए पाया जा रहा होता है जो आपको बताया गया था। यहाँ पे 23S जो है पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एक्टिविटी करेगा, पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एक्टिविटी, Peptidyl transferase activity करेगा and there is like elongation factor G, जान लगा के खींचेगा, ठीक है, जान लगा के खींचना मतलब this is for translocation, translocation जो है इन्वॉल्व हो जाता है। एंड उसके बाद टर्मिनेशन, टर्मिनेशन के केस में जब हम बात करते हैं तो there are some release factor, release factor 1, release factor 2, ये दोनों जो होते हैं रिकॉग्नाइज करते हैं। जब हम बात करते हैं तो ये UAA और UGA को रिकॉग्नाइज करेगा, ये UAA and UAG को करेगा, ठीक है। और रिलीज फैक्टर 3 जो है that is for regeneration of release factor and ये जो है regeneration of release factor 1 and 2 के लिए पाया जा रहा है। So these are the cases of termination. So hope you guys कि आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। Now formulated methionine के ऊपर जब हम बात करें तो ध्यान देने की कोशिश करना कि जो जैसा कि आपको पता है कि स्टार्टिंग जो होता है प्रोकैरियोट में, ठीक है, स्टार्टिंग अमीनो एसिड जो होता है वो फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन होता है, लेकिन ये सब में नहीं पाया जाता, ठीक है। अगर ऐसा होता तो क्या हर प्रोटीन में फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन स्टार्टिंग होता है? ऐसा तो है नहीं। सो रिमूवल होना जरूरी होता है। So this is the case like amino acetyl tRNA synthetase से ये टीआरएनए फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन, यहाँ पे देखिएगा formyl transferase, methionyl formyl transferase, इसको फॉर्मुलेटेड वे में कन्वर्ट किया। ये एंजाइम जो है कन्वर्ट करता है फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन में। Then after that जब ये बन जाता है मेथियोनिन, यहाँ पे फॉर्मुलेटेड आ जाता है, ये है फॉर्मिल ग्रुप अगर आप देख पा रहे हो। So this is like formyl group है, यहाँ पे आपका चल रहा था। इसके बाद एक एंजाइम है जो रिमूव करने के लिए, that is the deformylase. क्या बोला जाता है? That is deformylase. Deformylase इस फॉर्मिल ग्रुप को रिमूव किया। और अगर मेथियोनिन को हटाना है, क्योंकि हर अमीनो एसिड में, हर प्रोटीन में पहला अमीनो एसिड मेथियोनिन नहीं होता, तो मेथियोनिन को हटाने के लिए there should be the aminopeptidases, methionine aminopeptidase should be there, जो कि मेथियोनिन को हटा के अमीनो एसिड 1 2 3 इस तरीके से जोड़ देगा। सो अगर हम बात करते हैं फॉर्मुलेटेड, देखिएगा there is case methionine, methionine से फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन में कन्वर्ट करने के लिए there is enzyme that is formyl transferase. क्या है? फॉर्मिल ट्रांसफरेज। ये है फॉर्मिल मेथियोनिन से मेथियोनिन में कन्वर्ट करने के लिए डीफॉर्मिलेज है, डीफॉर्मिलेज। और इस मेथियोनिन को रिमूव करने के लिए that is aminopeptidase, aminopeptidase जो है पाया जा रहा है, ठीक है। So this is guys, hope कि आपको समझ में आ गया होगा और मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care, have a great day, bye bye.
Knowledge का दामन छूना हुआ आसान, फिर चाहे हो लेक्चरशिप या पीएचडी का अरमान।
हमारे पास है आपके हर एक मुश्किल का समाधान, हम पूरा करवाएंगे आपका हर वो अरमान।
Vedemy लेकर आया है detail course for CSIR 2024 examination. मिलेगा यहां आपको सब कुछ।
न्यू पैटर्न के lectures, 1-to-1 doubt clearing session, PDF notes और भी बहुत कुछ।
Vedemy, क्योंकि हर सपना हमारा है अपना। Enroll now and visit Vedemy website and download the app from Play Store.
Use करिए code VED20 for getting the 20% discount. Vedemy, educating you.
Vedemy, educating India.